हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता और आज है मंडे मोटिवेशन। चलिए तो एक बहुत प्यारी सी कहानी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, the elephant rope, हाथी और रस्सी की कहानी। एक बार एक आदमी कहीं जा रहा था। रास्ते में एक जगह उसे एक हाथी दिखाई दिया। उसने एक बात नोटिस की कि वो हाथी एक छोटी सी कमजोर पतली रस्सी से बंधा हुआ था। उसे यह देखकर बहुत आश्चर्य हुआ कि कैसे इतना बड़ा जानवर एक कमजोर सी रस्सी से बंधा हुआ है, क्योंकि वहां न कोई जंजीर थी ना कोई पिंजरा था। वो हाथी चाहे तो एक झटके में बंधन मुक्त हो सकता था, लेकिन वो हाथी ऐसा कर नहीं रहा था। अब इसके पीछे कारण क्या था? उसने वहां एक हाथी का मास्टर देखा। उसने मास्टर से पूछा, हाथी क्यों इस कमजोर रस्सी से बंधा हुआ खड़ा है और भागने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं कर रहा है, जब वो एक झटके में भाग सकता है? हाथी के मास्टर ने जवाब दिया, जब ये बहुत छोटा सा था तब मैं इसी रस्सी के सहारे इसको बांधा करता था। तब ये रस्सी इतनी मजबूत होती थी और उसको पकड़े रखते थे। ये रस्सी तोड़कर भाग नहीं पाता था। इसने रस्सी को तोड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर प्रयास विफल रहा और वो कभी भी सफल नहीं हुआ। हार कर उसने मान लिया कि इस रस्सी को तोड़ पाना असंभव है और उसने इस पर जोर लगाना छोड़ दिया। धीरे धीरे यह बड़ा होता गया। इसे अभी भी लगता है कि इस रस्सी से आज़ाद होना इसके बस की बात नहीं है। इसने रस्सी को तोड़ने का प्रयास ही नहीं किया। आज यह एक वयस्क बलवान हाथी है, लेकिन इसने रस्सी से हार मान ली है। आदमी यह सुनकर बहुत हैरान हुआ कि यह जानवर किसी भी समय रस्सी को तोड़कर बंधन से मुक्त हो सकता है, लेकिन उसने मान लिया है कि वह ऐसा नहीं कर सकता, इसलिए उसी कमजोर रस्सी के सहारे बंधन में है जिससे वह बचपन से बंधा आया है। इस हाथी की तरह ही हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो ये मान लेते हैं कि वो जीवन भर ये काम नहीं कर सकते जो पिछली बार उन्होंने किया था और वो अपने प्रयास में विफल रहे। अपने आप को एक सीमित सोच में बांध लेते हैं और बोलते हैं कि भाई ये काम हमसे नहीं हो सकता है, और वो कोशिश करना ही छोड़ देते हैं, जिससे वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं और वहीं रुके रह जाते हैं। इन हाथियों की तरह हम भी अपने जीवन में नकारात्मक सोच रूपी बंधन से बंधे हुए हैं। अगर हम कोई भी काम कर रहे हैं और वो काम हमारा पूरा नहीं होता है, हम उसमें फेल हो जाते हैं, तो हम अपने दिमाग में बैठा लेते हैं कि ये काम हमसे होगा ही नहीं। यकीन करने लगते हैं कि एक बार किसी काम में असफल होने के बाद उसमें कभी सफलता मिलेगी ही नहीं। इस नकारात्मक सोच के कारण हम किसी तरह का प्रयास करना ही छोड़ देते हैं।
ज़रूरी ये है कि नकारात्मक सोच से बाहर निकलें, उन कमियों को पहचान कर दूर करें जो हमारी असफलता का कारण बन रही है। नकारात्मक सोच हमारी सफलता में सबसे बड़ी बाधक है, इसलिए नकारात्मक सोच रूपी जंजीर को तोड़ना बहुत ज़रूरी है और सकारात्मक सोच को अपनाना बहुत ज़रूरी है। जीवन में प्रयास करना कभी न छोड़ें, क्योंकि प्रयास करना सफलता की दिशा में कदम बढ़ाना है। चलिए फिर मैं मिलूंगी नेक्स्ट मंडे एक नई सी कहानी लेकर, और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि क्या ये कहानी आपको मोटिवेट कर पाई है।